नमस्कार साथियों, आपका channel R K one zero five में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं मानचित्रों के संयोजन से। इसका संबंध वर्ग विधि से ही है और वर्ग विधि में जब अपने दो मानचित्रों का निर्माण कर लेते हैं और उन मानचित्रों का मापक अलग अलग होता है तो उन्हें आपस में jodna कठिन हो जाता है। मान लीजिए एक क्षेत्र यहाँ का है और एक क्षेत्र उसी के पास का है, ठीक है। मान लो एक राजस्थान है और एक उत्तर प्रदेश है। अगर राजस्थान अपने वास्तविक माप से, यानी कि दोनों का मापक एक, एक नहीं है, दोनों का मापक इसमें एक मापक है जो बहुत बड़ा दिया हुआ है, तो मानचित्र छोटा होकर बिल्कुल छोटा सा हो जाएगा, ठीक है। और अगर इसमें मापक दिया है छोटा यूपी में, उत्तर प्रदेश में, तो ये मानचित्र बहुत बड़ा हो जाएगा। क्या इनकी सीमाएं आपस में, यानी कि जो बीच की सीमा रेखा है, यहाँ की जो सीमा होगी, क्या उसे अपने मिला पाएंगे? नहीं, दोनों को एक ही मापक पर यहाँ पर लाके उतारना होगा। जब दोनों एक ही मापक पर आ जाएंगे तो उनके बीच की मध्यवर्ती सीमा जो है, दोनों के मध्य की जो सीमा है, वो बिल्कुल आपस में मैच कर जाएगी। तो उससे कहेंगे अपने मानचित्रों का संयोजन, यानी मानचित्रों को jodna. अब देखिए इस क्वेश्चन में आप समझ पाएंगे। निरूपक भिन्न एक अनुपात दो लाख पचास हजार, आपके सामने क्वेश्चन है, निरूपक भिन्न एक अनुपात दो लाख पचास हजार तथा निरूपक भिन्न एक अनुपात एक लाख पर बने दो मानचित्रों को एक अनुपात दो लाख पर जोड़िए, यानी संयोजन कीजिए। तो निरूपक भिन्न कौन सा है जिस पर मानचित्रों को jodna है, संयोजन करना है, एक अनुपात दो लाख। और इस पे हमेशा ही वर्ग की भुजा क्या रहेगी, एक सेमी रहेगी। भुजा में अंतर कहाँ आएगा, एक अनुपात दो लाख पचास हजार वाले में और एक अनुपात एक लाख वाले में। तो अपने देखिए किस प्रकार से हल करते हैं इसे। हल प्रथम मानचित्र पर वर्ग की भुजा, यानी कि जो ये है एक अनुपात दो लाख पचास हजार, इसके अनुसार क्या रहेगी मापक की जो भुजा है। तो अपने सूत्र है नई मापनी बटा में पुरानी मापनी इंटू में एक। नई मापनी आपको पता है एक अनुपात दो लाख पचास हजार, ठीक है। तो इस पे अपने को वैसे तो क्या है कि इन दोनों पे मानचित्र बने हुए हैं, लेकिन जब अपने यहाँ हल करेंगे तो नई मापनी में आपको एक बार तो ये एक अनुपात दो लाख पचास हजार और सेकंड टाइम यहाँ पे जब हल करोगे तो एक अनुपात एक लाख को नई मापनी मानना पड़ेगा। यानी कि जिस पे मानचित्र संयोजित है, जुड़ा हुआ है एक अनुपात दो लाख, इसको आप क्या है पुरानी मापनी मानोगे, तो ये आपको मानना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको संयोजित जो मानचित्र है, कहा तो ये जाएगा किस पे जोड़िए, लेकिन पहले ही इसकी वर्ग की भुजा क्या रहेगी, एक सेमी रहती है, तो ये पुराना मानचित्र माना जाएगा इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो नई मापनी अपने लिखते हैं एक अनुपात दो लाख पचास हजार और बटा में पुरानी मापनी लिखते हैं अपने एक अनुपात दो लाख।
जब इसे अपने एक बटा में दो लाख पचास हजार करेंगे और ये जो रेशो है ना, ये तो आएगा बटा के अंदर आपस में, ठीक है, और बीच में बटा का निशान जो है वो इंटू में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पर ये नीचे की संख्या पलट जाएगी, तो एक नीचे आएगा, ऊपर क्या है दो लाख होगा। अब चार जीरो से आप चार जीरो काट दो, ठीक है, ये कट जाएगा आसानी से। बीस बटा में पच्चीस, एक से एक तो कट ही जाएगा, ठीक है, बीस बटा में पच्चीस, तो इसे जब हमने काटेंगे तो आंसर आएगा अपना जीरो पॉइंट आठ सेमी, यानी एक सेमी से भी कम। अब अपने सेकंड नंबर यानी द्वितीय मानचित्र पर वर्ग की भुजा ज्ञात करेंगे। तो आपके सामने ये द्वितीय का है, तो द्वितीय मानचित्र पर वर्ग की भुजा। अब द्वितीय मानचित्र पर वर्ग की भुजा के लिए नई मापनी बटा पुरानी मापनी इंटू में एक। अब नई मापनी कौन सी रहेगी इस बार बताया था आपको, एक अनुपात एक लाख बटा में पुरानी मापनी कौन सी रहेगी, एक अनुपात दो लाख। ये बड़ा आसान है, एक बटा में एक, एक अनुपात एक लाख, एक अनुपात दो लाख। अब इसे कन्वर्ट करेंगे तो एक बटा में एक लाख इंटू में दो लाख बटा में एक, ये संख्या पलट जाएगी, इंटू में एक लगा देंगे, ठीक है। तो एक से एक कट जाएगा, तो एक लाख ये दो लाख, पाँच जीरो से पाँच जीरो गई तो ये दो संख्या ऊपर रह जाएगी। तो अंश पर आएगा अपना कितना, दो सेमी। पहला मानचित्र में जो वर्ग की भुजा होगी जीरो पॉइंट आठ सेमी होगी, दूसरे मानचित्र में वर्ग की भुजा दो सेमी होगी, और जिस पे मानचित्र जुड़ा हुआ है उस पे वर्ग की भुजा क्या रहेगी, एक सेमी रहेगी। इस दो लाख के लिए क्या रहेगी, एक सेमी रहेगी। अब अपने चलते हैं डायग्राम शीट की ओर। आपने डायग्राम शीट पे यहाँ ध्यान रखिएगा, इस बार आपने करना क्या है, नीचे की तरफ बनाना है एक तो या तो, ठीक है, डायग्राम शीट पे यहाँ नीचे की तरफ यहाँ बनाना है आपने पहले, फिर इसके ऊपर इतना स्पेस छोड़ना कि आपको एक ये जो ये जीरो पॉइंट आठ सेमी वर्ग की भुजा के पांच बॉक्स बन जाएं और इस तरफ दो सेमी वर्ग की भुजा के बॉक्स बन जाए। तो ऐसा करने के लिए आपको दो सेमी के यानी पांच यानी दस सेमी तो यहाँ यूज हो जाएगा। तो इसलिए आप इसको क्या करोगे, एक कोने में बनाओगे। तो अब ये कोना आप नीचे का यूज करो चाहे ऊपर का। तो वैसे तो कहा जाएगा कि इस पे बने और इस पे बने मानचित्र को यहाँ पर जोड़िए, तो इसलिए आप पहले किसको बनाओगे, यहाँ नीचे की ओर, ठीक है। थोड़ा सा इधर ही स्टार्ट कर लेना यहाँ से, ताकि यहाँ पे दो सेमी का भी कंप्लीट हो सके। देखते हैं क्या होगा आगे, अपने इसको बनाने का प्रयास करते हैं। अब आप पहले ही पांच सेमी इधर खींच लेते हैं पहले, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा, पांच सेमी थोड़ा नीचे की तरफ, ठीक है। कोशिश कीजिएगा, यहाँ बॉर्डर लाइन होती है ना, बॉर्डर लाइन से थोड़ा सा ही ऊपर, ठीक है, एक सेमी ही ऊपर रखना या, ठीक है। तो ये मैंने पांच सेमी बना दिया। यहाँ पे एक एक सेमी पे यानी वर्ग की भुजा क्या रहती है इसके अंदर, एक सेमी रहती है। तो यहाँ पर एक एक सेमी पे मैं निशान लगा देता हूँ पांच।
इसमें क्या होता है कि एक तो वर्ग यहाँ पे यानी पाँच सेमी का, और उसके बाद में फिर से एक वर्ग यहाँ पे, यानी कि दो वर्गों का जो बॉक्स है वो आपस में क्या है रहेगा, जुड़ेगा। तो इसे आप पहले ही जोड़ देना, ठीक है। अभी मैं पहले ही क्यों बना रहा हूँ ये आगे आपको पता चल जाएगा। अब यहाँ पे मैं कितने सेमी रखूंगा, दस सेमी। क्यों रखूंगा, क्योंकि एक तो है ये इस तरफ का पाँच सेमी, ये वाला बॉक्स, और ये पांच के बाद में कौन सा है, दूसरा, कौन सा, इस तरफ वाला। यानी कि दो मानचित्रों को जोड़ना है ना, तो ये अपने जोड़ने वाला काम पहले कर लेंगे, ठीक है। अब मैं इसको पाँच सेमी पे यहाँ से एक बार निशान लगा देता हूँ, ठीक है, ताकि बॉक्स टेढ़ा ना बने। यहाँ से दस सेमी के लिए मैं यहाँ से एक रेखा खींच लेता हूँ, ये हो गया। अब अपने यहाँ से पाँच सेमी इसको मिला देते हैं और पाँच सेमी को प्रत्येक एक एक सेमी पे निशान लगा देते हैं। अब आपने यहाँ पर ये भी बॉक्स में लगा ही लेना था, ठीक है। तो यहाँ पर भी अपने क्या करेंगे, एक एक सेमी पे निशान लगाते हुए चलेंगे। चार पाँच, ऐसे ही आपने यहाँ पर भी दस सेमी का ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस तो लगा ही है। अब अपने इसको यहाँ से मिलाते हुए चलेंगे।
अब आपने देखना है कि यहाँ पे दो बॉक्स जुड़े हुए हैं, यानी कि दो वर्गों का जाल इस तरफ, दो वर्गों मतलब एक वर्ग का जाल इस तरफ यहाँ से लेकर यहाँ तक, और एक वर्ग का जाल यहाँ तक, ये आपस में मैंने बराबर रखे हुए हैं। कैसे पता चलेगा आपको? अब देखिए यहाँ पे कोई क्षेत्र है, मान लो यहाँ से स्टार्ट किया और यहाँ से इस तरफ, ठीक है। अब ये क्षेत्र कोई भी हो सकता है, कोई झील है, कोई प्लॉट है, कोई एरिया है, कोई, ठीक है, वन क्षेत्र है, कोई भी क्षेत्र हो सकता है। अब आपने ये क्षेत्र यहाँ पे बना दिया, आपको स्पष्ट दिखाई दे रहा है इसके अंदर। हम्म अब आपने मान लेना है कि इसे कहीं से क्या है, अलग कर दिया गया है, जहां पर इसकी सीमा है। ये होगा स्पष्ट रूप से एक ही बॉक्स में। अब देखो एक दो तीन चार पाँच, यहाँ तक का बॉक्स ये इस तरफ का है, एक दो तीन चार पाँच ये बॉक्स इस तरफ का है। दो अलग अलग हैं, एक छोटा हो जाएगा, एक अनुपात ये जो दो लाख पचास हजार लिखा है इसके अकॉर्डिंग, और एक एक अनुपात एक लाख के अकॉर्डिंग बड़ा हो जाएगा। इस तरफ बड़ा अपने छोटा बनाएंगे। अब आप या तो इस बॉक्स में से सीमा को बना दीजिए दो क्षेत्रों की, और या फिर इस बॉक्स में यहाँ पे बना दीजिए। अब ये देखो एक दो तीन चार पाँच, इस तरफ के बॉक्स में तो कहीं से भी ये मानचित्र अलग नहीं हुआ है, और लेकिन इसमें एक दो तीन चार पाँच, इसमें यहाँ पर ये अलग हुआ है। तो पहले चाहो तो आप इसको भी बना सकते हो, पहले चाहो तो इसे भी बना सकते हो। तो अपने इधर से स्टार्ट कर लेते हैं, ये आसान रहेगा अपने लिए। अपने फिलहाल ये बना देते हैं। कितना क्वेश्चन को देखिए, जीरो पॉइंट आठ आंसर आया ना अपना, ये जीरो पॉइंट आठ। तो पहला मानचित्र जो है इस पे वर्ग की भुजा जीरो पॉइंट आठ सेमी रहेगी। तो जीरो पॉइंट आठ के अकॉर्डिंग ऊपर थोड़ा, ठीक है, स्पेस छोड़ दीजिएगा ताकि हेडिंग आ जाए। तो इसके अनुसार आपको जीरो पॉइंट आठ आठ दूने सोलह, आठ तीन आठ बत्तीस, आठ पैंतालीस, तो चार सेमी का आपने यहाँ से निशान ले लेने हैं। और आपने पॉइंट आठ आठ पे, ये देखो आठ पे, एक पॉइंट छः पे, फिर दो पॉइंट चार पे, और फिर तीन पॉइंट दो पे, और लास्ट ये आपने इस पे निशान लगा देने हैं। ऐसा ही काम आपने यहाँ पर भी करना है, ठीक है। नीचे इसको देखते देखते रहिएगा ताकि आप स्पष्ट खींच पाओ। तो यहाँ पर भी चार तक निशान लगा के आठ, एक पॉइंट छः, दो पॉइंट चार और तीन पॉइंट दो और ये चार पे, ठीक है। ऐसा ही काम आपने यहाँ पर भी करना है, चार सेमी पे निशान लगा देना है।
तो यहाँ पे आठ, सोलह, चौबीस, बत्तीस। और यहाँ पर भी आपने यही काम करना है। तो इसमें आठ, सोलह, चौबीस, बत्तीस। अब आपने इन्हें आपस में मिला देना है। इसे एक्स्ट्रा मत फैलने दीजिएगा, इसे बाहर आप पेंसिल से ही बना लीजिएगा पहले, ताकि गलती न हो। आपने इस प्रकार से यहाँ इसे बना देना है। अब इसमें ये क्षेत्र बनाइए। पहला एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँचवें बॉक्स में ऊपर से यहाँ से ये क्षेत्र स्टार्ट हुआ है, ठीक है। इसके बाद में आपने यहाँ से इसे आगे की तरफ बढ़ाना है। ध्यान से देखिएगा इसको, ठीक है। इसको आगे की तरफ यहाँ से बढ़ाना है। एक, दो, मतलब एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँचवें बॉक्स में जाकर यहाँ नीचे गिरेगा ये, ठीक है। तो यहाँ से यूँ जाएगा, लेकिन लास्ट वाले में से इसमें क्रॉस यहाँ पे हो जाएगा। फिर इसमें से चलेगा थोड़ा सा ऊपर नीचे। अब देखिए इसको देखते रहिएगा और ऊपर से लाइन उसमें चलाते रहिएगा। देखिए मैंने कैसे क्रॉस करवाया, जैसे इसमें क्रॉस है वैसा ही क्रॉस इधर भी करवाया है। अब यहाँ से आप पहले थोड़ा नीचे की ओर, लास्ट में फिर थोड़ा थोड़ा ऊपर की तरफ भी, और फिर यहाँ पे आप इसे रोक दीजिए। लेकिन कागज दोनों में ही फटा हुआ दिखना चाहिए, यानी कि मानचित्र की जो सीमा है ये वाली दिखनी चाहिए, ये अनिवार्य होता है। तो आप देखिए इसके साथ में यहाँ पे एक बॉक्स ये वाला बनाओगे, कौन सा, ये वाला। अब इस बॉक्स के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से 0.8 आगे की तरफ रेखा, कौन सी, खंडित रेखा, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ से आगे की ओर क्या होगी, यहाँ से इतनी रेखा क्या हो जाएगी, खंडित हो जाएगी, ठीक है। इस प्रकार से ऐसे ही आपने यहाँ पर भी 0.8, लेकिन कौन सी, खंडित रेखा। ऐसे ही ऊपर से नीचे की तरफ भी आपने इसे, लेकिन कौन सी, खंडित रेखा बनानी है। फिर इनको भी आप यहाँ पे खंडित रूप में ही दर्शाओगे, इन रेखाओं को आगे बढ़ाओगे लेकिन खंडित रूप में।
तो ये खंडित रूप में दिखाई है मैंने, आप भी इसी प्रकार से ही इनको दर्शाओगे, ठीक है। अब ये जो है ये आप इसमें दिखाओगे, जैसे यहाँ पे इस बॉक्स में देखो यहाँ तक आके और फिर ये अचानक से मोड़ है, यहाँ से आया और यहाँ तक ऐसे मोड़ है, थोड़ा इस तरफ, ठीक है। फिर इसमें थोड़ा सा यू टर्न और फिर इसमें जुलकर और इसमें यहाँ से लास्ट में जाके इसमें ऐसे अचानक से मुड़ गया है, ठीक है। यहाँ पे फिर से कॉर्नर बन गया है। तो आपने इतना कार्य कंप्लीट कर लिया है। पांच बॉक्स इसमें है, पांच बॉक्स इसमें है, लेकिन इधर वाले पांच बॉक्स में ये कटा हुआ हिस्सा नहीं आया था, इसलिए हमने एक दो तीन चार पाँच, पाँच के बाद में क्या हुआ, एक एक्स्ट्रा फोटोकॉपी टाइप यहाँ पे हमने बना दिया है। लेकिन रियल में ये हिस्सा किसका भाग है, एक दो तीन चार पाँच, अब जो बनेगा उसका भाग है, ये स्पष्ट रूप से उसी में कटा हुआ दिखेगा। अब देखिए अपना द्वितीय मानचित्र पर वर्ग की भुजा क्या आई, दो सेमी। अब आपको दो सेमी यहाँ से रेखा खींचनी है, तो बताओ ऊपर से नीचे की तरफ कितनी रेखा आएगी, कितनी, दस सेमी। अपने थोड़ा नजदीक कर लेते हैं ताकि ये इसमें ना एक्स्ट्रा पेज से बाहर ना चला जाए। तो कहीं पर भी आप इसको, ठीक है, तो लेकिन लगभग इसी के बराबर आ जाए, इसीलिए मैं यहाँ पे ये काम कर रहा हूँ। तो ये मैंने यहाँ से ऊपर से दस सेमी यहाँ तक रेखा खींच दी। ये निशान लगेंगे दो दो सेमी पर। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो चार छः आठ और दस पे निशान लगा दिए। अब यहाँ पर भी ये काम करना पड़ेगा, नीचे पेपर को बिल्कुल समतल देखते रहिएगा बराबर, ठीक है। तो यहाँ से आपने क्या करना है, दस सेमी रेखा खींच लेनी है। आपने दो चार छः और आठ और दस लगा हुआ निशान। ऐसे ही आपने यहाँ से ऊपर की तरफ दस सेमी पे एक बिंदु लगा देना है। इस तरफ से आपने यहाँ से दस सेमी इस बिंदु के बराबर मिलाकर, ठीक है, रेखा खींच देनी है। ये बिंदु इसलिए लगाता हूं मैं ताकि बॉक्स बिल्कुल क्या बने, चौरस बने। यहाँ पर भी आप क्या करोगे, आठ छः चार दो, यानी कि दो चार छः आठ पे निशान लगाओगे। ऐसा ही काम आपने जीरो से लेकर दस के बीच में यहाँ पर भी करना है। और यहाँ पर भी आपने क्या करना है, दो चार छः आठ और दस पे निशान लगाओगे। अब आपने इनको मिला देना है। यहाँ से इसे मिलाया, ऊपर से नीचे की तरफ इसे भी आपने मिला देना है।
इसके बाद में आपने नेक्स्ट लगातार सभी को मिलाते हुए आपने चलना है और आपके सामने ये बॉक्स बनकर, ये देखिए वर्गों का जाल, इसमें प्रत्येक वर्ग की भुजा क्या है, दो सेमी रहेगी। ये मैं सभी पे वर्ग की भुजा लिख ही देता हूँ। अब कोई भी इससे एक्स्ट्रा नहीं फैलना चाहिए, इस बात का आपने ध्यान रखना है, ठीक है। यानी कि आपने काम या तो पेंसिल से ही करना है पहले, फिर इसके बाद में आपने पेन की सहायता से इसे पक्का करना है और ब्लैक पेन ओनली, ठीक है। अब यहाँ से आपने ये बॉक्स इधर से देखना है, यहाँ पे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, पांचवे में ये फटा हुआ है, ऊपर कोने तक नहीं है, लास्ट में यहाँ तक देखो, यहाँ से कॉर्नर बन रहा है इस तरफ और इस तरफ, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता है एक बार इस तरफ और उसके बाद में फिर इसमें इस तरफ, इसे देखते रहिएगा, ठीक है। और फिर एक बार यहाँ से यहाँ तक, और फिर इस बात का ध्यान रखना है कि आपको ये इतना यहीं से आपने यूं, ठीक है, एक बार यहाँ से नीचे की तरफ थोड़ा सा टर्न, ठीक है, यहाँ से, लेकिन अब इस बॉक्स में यहाँ पे क्रॉस हो जाएगा और इसमें से हल्का सा ही यूं क्रॉस करते हुए ऊपर की तरफ और लास्ट वाले भाग तक जाकर फिर यहाँ से बिल्कुल सीमा पर जाकर यहाँ से यूं मुड़ेगा। तो इनका बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ में आपने ध्यान रखना है कि आपसे ये गलती न हो। इनको थोड़ा डार्क कर देते हैं। तो आपने देखा कि आपके सामने ये बनकर तैयार हो गया है। इनकी हेडिंग जो है इनके ऊपर यहाँ पर लिख दी जाएगी। अब एक बार आप इनका वर्ग सेमी लिख दो कि कौन सा वर्ग, ये एक सेमी का है, और आप यहाँ देखेंगे कि ये भी क्या है, एक सेमी का है। यहाँ पर 0.8 सेमी का इस तरफ और ये भी 0.8 का ही है। प्रत्येक वर्ग जो है 0.8 का, प्रत्येक वर्ग एक सेमी का। और यहाँ पर प्रत्येक वर्ग क्या है, दो सेमी, और ये भी क्या है, दो सेमी। तो इनकी हेडिंग इनके ऊपर यहाँ इस प्रकार से, ठीक है, और इस पर भी यहाँ पर इसके ऊपर यहाँ पर हेडिंग आ जाएगी। तो यहाँ पर मानचित्रों का संयोजन हुआ है, यूं मानना है आपने। और पहले मानचित्र इस प्रकार से ये छोटा था और ये मानचित्र बड़ा था, इनको दोनों को एक ही मापक पर हम लाकर हमने लाया और इस पर जोड़ दिया है, ऐसा मान लेना है। मेन पेज के ऊपर यहाँ पर हेडिंग आ जाएगी, यहाँ पर आपने लिख देना है मानचित्रों का संयोजन, combination ऑफ मेथड। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।